हेलो दोस्तों, मैं Ashwini Sharma आ गया हूँ DSMS की सीरीज का अगला लेक्चर लेकर के। अभी तक मैंने आप लोगों को स्ट्रेंथ ऑफ जॉइंट के बारे में बताया था और कुछ न्यूमेरिकल भी सॉल्व करवाए थे। उसमें एक न्यूमेरिकल में छोटा सा डेटा मिसिंग था, उसको मैंने बोल दिया था उसमें करेक्ट करने के लिए, आप लोग उसको कर लीजिएगा। कैलकुलेशन साथ में करने में कभी-कभी मिस्टेक हो जाती है और मैं वन टाइम कैलकुलेशन करता हूँ, दोबारा चेक भी नहीं करता हूँ ताकि टाइम ना जाए, तो कभी-कभी हो जाता है। ज़रा यहाँ पे ध्यान दीजिए आप लोग, अभी का टॉपिक आज का हम लोगों का जो पढ़ना है वो डिजाइन से रिलेटेड। सबसे बड़ी चीज़, मैं आपको डिज़ाइन में बहुत ज़्यादा स्टेप रटा के बताने वाला नहीं हूँ, मैं बहुत शॉर्ट में समझाने का प्रयास करता हूँ ताकि आपको देखते ही समझ में आ जाए कि क्या करना है। क्योंकि अगर मैं लंबे चौड़े प्रोसेस समझाऊंगा तो फिर बुक में और मुझ में कोई अंतर नहीं होगा। मैं लेक्चर को बड़ा ना करके बहुत शॉर्ट में समझाने का प्रयास करता हूँ। अच्छा, डिजाइन का मतलब आप लोग जानते हैं, किसी चीज़ की साइज निर्धारित करना दिए गए लोड के लिए। सपोज बोला गया कि इतना लोड आ रहा है, इसके लिए डिजाइन बनाइए आप, ठीक है। आपसे किसी ने कह दिया कोई लोड मेंबर पे आ रहा है, इसके लिए बताइए डिजाइन कीजिए मेंबर का, तो आप क्या बताएंगे उसको? यही ना कि आप जो प्लेट यूज करेंगे वो कितनी चौड़ी होगी या पर पीच में उसमें कितने रिवेट लगेंगे, यही सब तो आप उनको बताएंगे। तो उनको भी तो कुछ, जैसे उन्होंने बताया कि हम जो लोड तो इतना आ रहा है लेकिन प्लेट हम इतनी मोटी यूज करेंगे, फिर आप कहेंगे कि नहीं इतनी मोटी रहेगी तो क्या होगा, या इससे ज़्यादा मोटा रखें कम रखें, ये सब कुछ डेटा वो आपको देंगे। जैसे आरसीसी में होता था, ग्रेड बता दिया जाता था आपसे, फिर आप उसके आधार पे बीम की लंबाई चौड़ाई बता देते थे कि कितना रखा जाएगा, उसमें छड़ कितना लगाया जाएगा। इसमें क्या बताया जाएगा आपको, इसमें देखिए मैंने बताया आपको कि गिवन डेटा क्या रहेगा। आपको दिया जाएगा थिकनेस ऑफ प्लेट, यानी जिन दो प्लेटों को आपस में जोड़ना है रिवेट से उनकी मोटाई, और इसके आगे हमने लिख दिया है ये एक कंपलसरी फिनोमिना है या कंपलसरी डेटा है। इसका मतलब क्या हुआ, अगर आपको सब कुछ दे दिया जाए लेकिन प्लेटों की मोटाई नहीं दी गई है तो आप डिजाइन नहीं कर सकते हैं न्यूमेरिकली। समझ में आ रही बात? वो आप डिसाइड नहीं करेंगे। आपको डिजाइन करना है तो जो भी आपको काम दिया जाएगा, न्यूमेरिकल दिया जाएगा, उसमें सबसे पहले प्लेट की मोटाई आवश्यक रूप से दी गई होगी। इस चीज का ध्यान रखिएगा, बिना प्लेट की मोटाई दिए कोई कहानी संभव नहीं है। तो पहले क्वेश्चन में देखते ही डिजाइन में क्या ढूंढना है, प्लेट की मोटाई, ठीक है। अब दूसरा बंधु उन्होंने कहा कि ये प्लेट की मोटाई है, बताइए इसको लगा करके जोड़ना है, कितना स्ट्रेंथ देगा। तो आप फिर कहेंगे कि अच्छा लोड आपका कितना आ रहा है वो बताइए। कहेंगे कि लोड कितना भी आए, अगर आपको 20 एम एम की प्लेट यूज करनी है तो ऐसा बनाइए कि जितना लोड ये ले सकता है ना उतना ले ले। तो आप कहेंगे ठीक है, अगर आप ये नहीं बताएंगे कि लोड, या तो आप बता दीजिए कि आपके मेंबर पे इतना लोड, मोटाई आपने बताया कि 20 एम एम है, ठीक, फिर आप बता दीजिए कि लोड कितना आ रहा है उस मेंबर पे। अगर आप नहीं बताएंगे तो हम इसको इस तरह से जोड़ेंगे रिवेट से कि ये जितना ले सकता था उतना स्ट्रेंथ ये लेगा। समझ में आ रही बात? तो देखिए, या तो लोड दिया गया रहेगा और नहीं तो बोला गया है कि if not डिजाइन फॉर मैक्सिमम स्ट्रेंथ। इसका तरीका है कि अगर लोड आपको दिया नहीं गया है तो आप इसको डिजाइन करिए मैक्सिमम स्ट्रेंथ के लिए। आई होप चीजें क्लियर हैं। मतलब ये कंपलसरी है, ये कंपलसरी नहीं है, अगर नहीं भी दिया रहेगा तब भी लगेगा। कब? तब इसको मैक्सिमम स्ट्रेंथ के लिए डिजाइन किया जाएगा। दूसरा चीज है रिवेट डाया। कई बार डिजाइन में वो बोल देते हैं कि देखिए रिवेट जो आपको हम देंगे वो इस डायमीटर का देंगे, अगर दे दिया गया तो ठीक है गिवन डेटा में, नहीं दिया है तो आप अनविन फार्मूला यूज करेंगे। अनविन कौन है? एक इंजीनियर साहब थे, अनुभवी थे काफी, अपने अनुभवों के आधार पर इंपेरिकल फार्मूला बनाए रिवेट का डायमीटर निकालने का। इंपेरिकल मतलब अनुभव के आधार पर जो फार्मूले बनाए जाते हैं जिनके पीछे कोई सिद्धांत या थ्योरी नहीं होती है, वो होते हैं इंपेरिकल फार्मूले। इंपेरिकल फार्मूले ने बोला कि अगर आपकी प्लेट की मोटाई टी है तो square root of T six point zero five times उसको बढ़ा लीजिए, एम एम में आपका रिवेट का डाया मिल जाएगा। अब सपोज यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, टी प्लेट की मोटाई एम एम में रखेंगे तो फाइव भी किसमें आ जाएगा, यहाँ एम एम में आ जाएगा। समझ गए Unwin formula, six point zero five under root T करेंगे तो अनविन का फॉर्मूले से आप रिवेट का डाया निकाल सकते हैं। चीजें क्लियर हैं? अब देखिए क्या होगा यहाँ पे, इससे क्या हुआ, इससे आप निकालें तो फाइव भी एम एम में आएगा, टी भी एम एम में रखना पड़ेगा। लेकिन अब आप चाहते हैं कि हमारा प्लेट का मोटाई सेंटीमीटर में और फाइव सेंटीमीटर में आए, तो आप उसकी जगह पे 1.91 रूट टी कर देंगे तो आपका फाइव जो होगा वो सेंटीमीटर में आ जाएगा। इंपेरिकल फार्मूला है, कहीं से डेराइवेशन नहीं मिलेगा, ये अनुभवों पर बनाया गया फार्मूला है। चीजें क्लियर हैं, किसने बनाया था? अनविन साहब ने, इसलिए इसका नाम है अनविन्स फार्मूला। तो रिवेट डाया बताया गया तो ठीक है, नहीं तो यहाँ से आप रिवेट का डाया भी निकाल लेंगे। अब चलिए ये चीजें आपको दे दी गई तो आपको क्या डिसाइड करना पड़ेगा फिर कि आप, आप डिजाइन कराने गए, आपको उन्होंने बता दिया इतने, इतना रिवेट है, इतना ये है, ये चीजें उन्होंने बता दी गई, या डेटा जो दिया देते बना, जो नहीं दिया तो आप अपने हिसाब से यूज किए। आपको निकालना क्या रहेगा, पिच या विड्थ, यानी प्लेट जो आप कैड ऐड करेंगे अक्सर करके विड्थ नहीं पिच ही निकालना पड़ता है कि कितने एम एम पे रिवेटों को, जैसे आप दो प्लेटों को जोड़ना है तो कितने कितनी दूरी पर उसमें रिवेट लगाए जाएं और कितने रिवेट लगाए जाएं, बेसिकली कितनी कितनी दूरी पर लगाए जाएं और नंबर ऑफ रिवेट्स यानी कितने रिवेट्स लगाए जाएं। बात समझ में आ रही है? ये दोनों लगाए जाएं और कवर प्लेट, अगर बट ज्वाइंट है तो कवर प्लेट की मोटाई कितनी रखी जाए, यही सब चीजें। तो पिच निकालने के लिए कि कितना पिच होगा वो एक प्रॉब्लम हुआ, नंबर ऑफ रिवेट्स कितने लगेंगे वो दूसरा प्रॉब्लम हुआ, कवर प्लेट्स अब निकालना पड़ेगा एक बट ज्वाइंट। तो इनको समझ लीजिए पर पिच, मतलब इस पिच कैसे निकालेंगे हम लोग। तो हमें ये सब चीजें तो पता हो चुकी है ना, या नहीं पता है तो हम मैक्सिमम के लिए करेंगे। अब एक चीज बताइए, इसके लिए हिसाब समझ लीजिए जरा, पिच निकालने का क्या तरीका है। तो सबसे पहली चीज आपको क्या निकालनी पड़ेगी, पिच। तो पिच ऐसा ही बताइए, मान लीजिए ये ऐसे जोड़ा गया है, ठीक है, एक प्लेट है ऐसे, इसमें दो रिवेट लगे हैं, इधर से एक प्लेट और इसमें लैप में है, लैप में ऐसे है, आपको इधर से पी लोड लग गया इस पे, ठीक है, पी लोड लग गया। तो पी लोड अगर नहीं भी मालूम है तो आप ये बताइए, इस समय ये दो रिवेट हैं, इनका डाया आपको आपको पता है, नहीं पता चलेगा, प्लेट की मोटाई से अनविन फॉर्मूले से निकाल लिया। चलिए आपने यहाँ से इसका डी निकाल लिया, तो पीएस निकाल लेंगे आप एक रिवेट का, एक रिवेट का पीएस आप निकाल लेंगे। कैसे निकलेगा आप जानते हैं कैसे, पाई बाई फोर डी आपने पता कर ही लिया, D square into stress sigma F S दिया हुआ है। पीबी भी आप निकाल लेंगे, पीबी कैसे निकालेंगे, कैसे देखिए समझिएगा, तो pi sorry D T I into क्या कर देंगे आप, एफ बी, इससे आपने निकाल लिया। एक चीज बताइए कि आपने ये पता किया कि एक रिवेट, एक पिच में कितने रिवेट आते हैं, एक रिवेट, एक पिच में अगर रिवेट लगेगा तो रिवेट कितने पर फेल होगा। सपोज इसमें से कोई एक वैल्यू आ गई, यहाँ सब मैं डेटा रख के नहीं सॉल्व कर रहा हूँ, एग्जांपल के तौर पे सपोज एक वैल्यू कोई आ गई थर्टी किलो न्यूटन जो कम है, मान लीजिए ये थर्टी आ गया ऊपर वाला और ये आ गया फोर्टी, तो आप किसको ले लेंगे, थर्टी को ले लेंगे। क्यों? क्योंकि आप जानते हैं पर पिच में जो एक रिवेट लगा हुआ है उसकी जो कम स्ट्रेंथ होती है वही स्ट्रेंथ होती है। तो एक चीज बताइए, यहाँ पे इस प्लेट में आपको क्या लग रहा है, ये जोड़ की स्ट्रेंथ तीस होगी कि चालीस? तो आप कहेंगे सर तीस होगी, तो हम कहेंगे नहीं नहीं अभी आप पीटी नहीं निकाले हैं, हम कहेंगे कि अभी आप पीटी नहीं निकाले हैं, तो पीटी अगर मान लीजिए पच्चीस आता तो वो ना होते जाता। तो एक बात बताइए, आप पच्चीस लाने देंगे पीटी को? चलिए इन पर तो हमारी मजबूरी है कि भाई पीएस इतना है, पीबी इतना है, पीटी हम अपनी मर्जी से ना कर लेंगे। कैसे, क्यों क्यों? क्योंकि हम चाहते हैं कि स्ट्रेंथ मैक्सिमम हो। चलो भाई इसका तीस आया, इसका चालीस आया, तो स्ट्रेंथ या तो तीस होगी या तो चालीस, तो इतना तो कंफर्म है कि आप तीस लेंगे। तो पीटी अगर इनसे कम ना आए, इसके लिए आप क्या करेंगे? इसके लिए आप जानते हैं कि पीटी बराबर क्या होगा, तो आप कहेंगे sir P minus D into T into F T, यही तो पीटी का फार्मूला होता है। तो पीटी के फार्मूले में बताइए, टी जो एफ टी तो पता है, डी आपको डायमीटर भी पता है, लेकिन क्या पिच पता है? पिच आपको बताना है। तो आप पिच ऐसा रखिए कि इस पिच के वजह से स्ट्रेंथ तीस से कम ना हो, क्योंकि देखिए ये पीटी क्या लग रहा है, किस पे डिपेंड कर रहा है, जितना पी बढ़ेगा उतना ही पीटी बढ़ेगा, जितना पी बढ़ेगा उतना ही पीटी बढ़ेगा। तो पी को ऐसा रखिए ना कि कम से कम ये भी तीस बत्तीस पैंतीस देने लगे स्ट्रेंथ पीटी। क्यों? तब ऐसा होगा, पी आप ऐसा रखिए कि तीस बत्तीस पैंतीस दे, ताकि स्ट्रेंथ कम से कम यही रहे। अब इससे इस, देखिए इससे ज्यादा चालीस तो हो नहीं सकता, आप बार बार मैं कह रहा हूं चालीस क्यों नहीं हो सकता, क्योंकि जब मिनिमम तीस आ रहा है पीएस का तो तीस से तीस वाला ही लेंगे, लेकिन पीटी तो हमारे हाथ में है, हम पिच बढ़ा देंगे पीटी बढ़ जाएगा। तो कहेंगे सर पिच कैसे बढ़ाएंगे, कितना बढ़ाएं, यहाँ पी की ऐसी कौन सी वैल्यू रखें कि ये कम से कम तीस आए। तो इसके लिए बहुत सिंपल आइडिया है कि ये पीटी आप जानते हैं कम से कम आपको कितना चाहिए, तीस चाहिए, तो आप तीस यहीं पर ऐसे रख दीजिए, यहाँ पर P माइनस, अब D का वैल्यू आपको पता है, D भी रख दीजिए, T भी रख दीजिए, FT भी रख दीजिए। अब इस फॉर्मूले में बताइए, D पहले से पता है, T मोटाई पता है, डी कैसे पता चला था? अरे फाई निकालेंगे तो डी भी पता चल जाएगा। फाई पता चला तो डी क्या हो जाएगा, फाई प्लस वन पॉइंट फाइव और टू, ये आप पहले से जानते हैं फार्मूला। तो बताइए यहाँ पे जब आप तीस रख देंगे पहले ही, क्यों? क्योंकि हमें पता है कि हमको पीटी कम से कम तीस चाहिए ही चाहिए। तो यहाँ पी की वैल्यू अपने आप निकल करके आ जाएगी और आपका पिच का निर्धारण हो जाएगा। नहीं समझे बात को? पिच निकालने का सिंपल तरीका, आप सिंपल पीएस पीबी निकालिए, उनमें से जो कम हो उसको पीटी के बराबर रख दीजिए, उसमें से पी अपने आप निकल के आ जाएगा। वो पी ही पिच होगा और वो कम से कम वैल्यू होगी। आप पिच उससे ज्यादा तो रख सकते हैं लेकिन उससे कम नहीं रख सकते हैं। हमेशा ध्यान रखिएगा पी का जो भी वैल्यू है ना, कोड का सुझाव है, कोड का सुझाव क्या है कि पी कभी भी 2.5D से कम नहीं होना चाहिए। पी कभी भी 2.5D यानी डायमीटर ऑफ रिवेट और 2.5 से कम नहीं होना चाहिए, ठीक है। अगर मान लीजिए आपने यहाँ से पी निकाला कि पी सर हम लोग यहाँ से, यहाँ से चलिए 40 एम एम आ गया आपका, क्या 40 एम एम यहाँ से पी का वैल्यू आ गया। लेकिन अगर रिवेट 20 एम एम है तो 20 इंटू टू पॉइंट फाइव करेंगे आ जाएगा 50 एम एम। तो आप 40 मत रखिएगा, आप 50 रखिएगा। कोड ने कहा है 2.5 डी से कम नहीं होना चाहिए पी, ठीक है। तो पी निकालने का तरीका समझ में आया। तो आपने ये डिसाइड कर लिया यहाँ से, देखिए लेक्चर को थ्योरेटिकली है, समझेंगे बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा। आपने अभी अभी देखिए आपको केवल थिकनेस दिया था, लोड नहीं दिया था। लोड कुछ भी होगा, देखिए पीएसपीबी के अकॉर्डिंग आप निकालें तो लोड आपने निकाला कि पर पिच 30 किलो न्यूटन का लोड वो ले सकता है, इससे ज्यादा भी लेगा क्या? नहीं ले सकता है। फिर आप रिवेटों को इस डायरेक्शन में बढ़ाना शुरू करेंगे, इस चीज का ध्यान रखिएगा, रिवेटों को फिर आप इस डायरेक्शन में बढ़ाना शुरू करेंगे। तो हमेशा ध्यान रखिएगा कि 30 या 40 में से कौन सा लेंगे हम लोग, 30 वाला लेंगे और उस 30 को पीटी के बराबर करेंगे तो जो आपको निकालना था टू डिसाइड, मतलब जो आपको डिसाइड करना था पिच आप निकालना था वो निकाल दिया आपने। बस ये ध्यान रखिएगा कि वो 2.5 डी से कम ना हो, उससे ज्यादा हो। नंबर ऑफ रिवेट्स निकालना है और कवर प्लेट निकालना। नंबर ऑफ रिवेट्स कैसे निकलेंगे देखिए, आपने टोटल नंबर ऑफ रिवेट्स तभी निकलते हैं जब पिच निकालना हो तो नंबर ऑफ रिवेट्स आप नहीं निकाल सकते हैं, कोई एक ही समस्या हो सकती है। आप ही बताइए किसी जगह पर टोटल अगर पी दिया रहे, लोड अभी तक नहीं दिया तो लोड दिया रहे, सपोज लोड दिया है 150 किलो न्यूटन, कितना लोड दिया है बताइए, 150 किलो न्यूटन लोड आ रहा है और आपको निकालना है कि रिवेट कितने होंगे और एक रिवेट की वैल्यू जो आरबी है ना वो 30 किलो न्यूटन है। मान लीजिए रिवेट की एक रिवेट जो है ना 30 किलो न्यूटन पे कट जाएगा, और टोटल लोड 150 आ रहा है, तो बताइए आप ही कितना रिवेट लगेगा। तो आप तुरंत कहेंगे सर नंबर ऑफ रिवेट्स जो होंगे, नंबर ऑफ रिवेट्स जो होंगे वो होंगे 150 बटा आर भी, यानी लोड, लोड अपॉन क्या हो जाएगा, रिवेट वैल्यू, यानी 150 बटा अगर आप 30 करें तो आंसर तुरंत 5 रिवेट आ जाएगा। नहीं समझे बात को? 5 रिवेट कहां से आया? एक रिवेट 30 किलोन्यूटन ले सकता था और लोड पता है 150 किलोन्यूटन आ रहा है, तो नंबर ऑफ रिवेट्स कितने हो जाएंगे, लोड अपॉन रिवेट वैल्यू आपका नंबर ऑफ रिवेट्स। यानी पिच निकालना आपने देख लिया, आपने नंबर ऑफ रिवेट डिसाइड कर लिए, यानी 5 रिवेट लगेंगे पी पी के पिच पर। नहीं समझे, पी के पिच पर 5 रिवेट लगेंगे, आपने समझ आ लिया। अब ये आपको अगर कवर प्लेट निकालना हो बट जॉइंट के केस में, तो उसके लिए कोड का रिकमेंडेशन है। कोड ने कहा है कि जो कवर प्लेट है, कवर प्लेट की मोटाई T1 जो होगी वो कभी भी कम नहीं होनी चाहिए five by eight of T. Five by eight of T का मतलब यहां पर अगर मुख्य प्लेट 16 एम एम की है, मतलब मुख्य प्लेट 16 एम एम की है, तो इसका अर्थ हुआ कि five by eight I into T main plate है, मेन प्लेट मतलब 16, तो ये कभी भी कम नहीं होना चाहिए किससे, टी वन जो है वो कम नहीं होना चाहिए किससे, 10 एम एम से। क्यों, 8 16 से कट गया, 10 आ गया, यानी T one should never be less than, यानी टी वन या तो 10 एम एम हो या उससे ज्यादा हो। नहीं समझे, कम नहीं होगा मतलब क्या होगा, बराबर होगा या ज्यादा होगा। तो अगर सीधे आपको पता चले यहाँ पे कि जब मुख्य प्लेट 16 एम एम की है तो आपको जो कवर प्लेट है वो आपको पाँच बटा आठ टी कर लेना है, यानी उसका पाँच बटा आठ, ऐसी ऐसी दो हो जाएंगी तो 10 और 10 मिलके 20 हो जाएगा और मेन प्लेट 16 का ही है। तो I hope आपको डिजाइन के लिए जो बेसिक बातें थी, फंडामेंटल बातें थी, वो समझ में आ गई। इससे रिलेटेड न्यूमेरिकल अगले लेक्चर में होगा, तब तक के लिए अपने से न्यूमेरिकल लगाने का प्रयास करिए। अब रिवेट में मैंने काफ़ी कहानी समझा दी तो आप आसानी से लगा सकते हैं खुद से न्यूमेरिकल को। फिर भी मैं एहतियात के तौर पे अगला न्यूमेरिकल एक इसके रिलेटेड लेकर के आऊँगा, उसके तब तक के लिए वीडियो को शेयर सब्सक्राइब करते रहिए, मिलते रहिए, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।